केंद्र वो प्रदेश सरकार की यूजनाई यदि धरातल पर पहुंचे तो बेरोजगारी की समस्या कुछ ही दिनों में समाप्थ हो सकती है इसी को ध्यान में रखते हुए विबिन विभागों के माध्यम से बेरोजगारों तक सीधी पहुंच बनाकर उन्हें स्वरोजगार के लिए प्रेडित किया जाएगा ये बात उपायुक्त कांग्रा संदीब कुमार ने धरमशाला में आयोजित पत्रकार वारता के दोरान कही कांगडा के उपायुक्त संदीब कुमार ने धरमशाला में पतरकार वारता के दोरान कहा कि बेरोजगारी मौजूदा समय में सबसे बड़ी समस्या है और इसका यताशीग्र समधान करने की आवशक्ता है जिसके लिए जलाकांगडा में एक विशेश अभियान स्वरोजगार आपका अधिकार विवाग आपके द्वार नाम से शुरू किया जा रहा है उपायुक्त ने कहा कि इस विशेश अभियान के तहट उन लोगों को सरकारी योशनाओं की जानकारी दी जाएगी और लाब पहुचाया जाएगा जो अभी तक इससे वन्चित है इसके तहट पहले चरण में कृशी बागवानी मतस्य और पश्युपालन विवाग को सम्मिलित किया गया है उपायुक्त ने बताया कि आगामी सोंवार यानि 26 मार्च को उपायुक्त कार्याले में 3-5 बजे तक विवागों के अधिकारी मौजूद रहेंगे इस तोरान कोई भी बिरोजगार फोन कर अपनी स्वरोजगार की रूची बता सकता है कॉल करने वाले की पूरी डिटेल हासिल करने के उपरांट 15 दिन के भीतर विवाग्य टीम उस स्व्यक्ति से संपर्क करेगी उसके उपरान तो स्व्यक्ति को उसकी रूची के मताबिक स्वरोजगार के लिए उचिस्त सलाहा और सरकारी सहायता दी जाएगी प्रक्रिया पनाई है कि आने वाला जो सोंबार है 26 तारीक को उस दिन हमारे कारयाले में डिफेंट विभागों के जो अधिकारी हैं वो बैठेंगे इस कड़ी में हमने सबसे पहले डिपार्टमेंट ऑफ होटी कल्चर एगरिकल्चर फिश्री और एने वाला सर्विंटरी को लिया है यह वागा के अधिकारी हमारे ओफिस में बैठेंगे हम आपके साथ कुछ नंबर शेयर कर रहे हैं जनल पबली को बताने हो और जनल पबली को हमें चल करेंगे और कॉलर को में रिजिस्टर करेंगे और जो कलर रिजिस्टर हो जाएगा उसके पास विभाग के उपायुक ने कहा कि कई बार जागरुकता शिविर आयोजित किये जाते हैं लेकिन शिविर में वही पुराने चहरे होते हैं जिससे ज्यादतर लोगों को सरकारी योजनाओं की जानकारी नहीं मिल पाती हैं। उन्हें ने कहा कि इसलिए अब विशेश अभियान चलाया गया है ताकि इन सरकारी योजनाओं की जानकारी आम लोगों को मिल सके।